आज का ये हमारा गेमिंग अपडेट वीडियो देख के मुझे काफी ज्यादा मजा आने वाला है और आप सबको देख के। अगर आप पूछोगे क्यों, क्योंकि हमारे पास है touchgrind x गेम का pre registration, high energy heroes का Global Launch होने जा रहा है, लीग ऑफ लेजेंड का एक नया card based mobile game eFootball में आ चुका है 4.0.0 वर्जन का अपडेट, साथ में आएगा Frostpunk Beyond the Ice का इंडिया रिलीज डेट और इस वीडियो के आखिर में आपको जानने को मिलेगा जिसके बारे में शायद आप जानना पसंद करोगे। जी हाँ, ऑनर ऑफ किंग्स वर्ल्ड का Global Launch जिसका अनाउंसमेंट हो चुका है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
जी हाँ यार, हर दिन मजे करते हैं लेकिन आप लोग सपोर्ट नहीं देते हो। सपोर्ट देने के लिए और इसी तरह से वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को दबा के। और ये जो अपडेट वीडियो है अगर आपको कहीं भी पसंद आ जाता है तो तुरंत फटाफट से लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करते हुए जाना।
ठीक है, समझ गया।
तो वीडियो को हम शुरू करते हैं touchgrind x गेम को लेके। इल्यूजन लैब्स की तरफ से ये लेटेस्ट इंस्टॉलमेंट है जिसका प्री रजिस्ट्रेशन जो है हमारे प्ले स्टोर पे शुरू हो चुका है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वीडियो को देखने के बाद रजिस्टर जरूर कर लेना। और इल्यूजन लैब्स की तरफ से अब तक जितने भी सारे मोबाइल गेम रिलीज हुए हैं वो साइकिलिंग के ऊपर ही होते हैं। इसमें आपको अलग अलग स्टंट करना है जिसके कंट्रोल और ग्राफिक्स भी काफी अच्छे मिलेंगे। आज शाम को शायद इस गेम को हम खेल के एंजॉय करने वाले हैं और आप सबको बताएंगे कि इस गेम को कैसे और कहां से डाउनलोड करना है। जी हाँ, रजिस्ट्रेशन पे आया है लेकिन अभी से इस गेम को आप खेल सकोगे। तो इस वीडियो को देखने के लिए थोड़ा सा इंतजार तो करना पड़ेगा, लेकिन कल के अपडेट वीडियो को आप सबने अगर देखा होगा तो उसमें इल्यूजन लैब्स का ही एक गेम आपको रिकमेंड किए थे और उसमें हमने बताए थे ये नया गेम है जो बेसिकली साइकिलिंग के ऊपर ही था, लेकिन वो नया गेम नहीं था, BMX करके रिकमेंड किए थे। काफी सारे दोस्त शायद डाउनलोड करके खेल भी चुके होंगे। तो वहाँ थोड़ा सा हमारे से मिस्टेक हो गया। तो नया गेम जो है touchgrind x नाम से आने वाला है जिसका ऑन स्क्रीन आप ट्रेलर भी देख रहे हो। इससे भी देख के गेम के बारे में थोड़ा बहुत तो आपको आइडिया लग चुका होगा। लेकिन वीडियो का दूसरा अपडेट सुन के शायद आप कुर्सी से उठ के नाचने लगोगे अगर बैठे हो तो, क्योंकि स्ट्रेको की तरफ से ये ट्वीट आ चुका है। सबसे पहले पढ़ के आपको सुना देते हैं। Tencent Lightspeed Studios will be announcing new mobile title for the global market soon. Expected बताया जा रहा है high energy heroes का Global Launch. वेलोरेंट मोबाइल तो आने ही वाला है, लेकिन इसके अलावा और भी काफी सारे नए टाइटल जो है लाइट स्पीड स्टूडियो की तरफ से अनाउंस किया जा सकता है, जिसके बारे में हम फ्यूचर में तो अच्छे से डिस्कस करेंगे। लेकिन इसमें आता है high energy heroes जिसके लिए हम सब बेसब्री से इंतजार तो कर रहे हैं। तो IMOW from एक बाहर का यूट्यूबर है, उनके हिसाब से high energy heroes का ग्लोबल लॉन्च हो सकता है। लेकिन पहले मैं बता दूं ये मेरे तरफ से नहीं है, जो भी अपडेट्स है उसको ही आपको बता रहा हूं। अगर फ्यूचर में रिलीज होता है तो अच्छी बात है, नहीं होता है तो गाली नहीं खाना है मुझे, क्योंकि मुझे लगता है टेंसेंट कभी भी हाई एनर्जी हीरो को ग्लोबल लॉन्च नहीं करने वाले हैं, क्योंकि अगर ग्लोबल लॉन्च करेंगे क्योंकि ये वाले टेंसेंट के पीछे डंडा ठोक सकते हैं। लेकिन देखा जाए बहुत सारे गेम्स के पार्टनरशिप चल रहे हैं, दोनों मिलकर बना रहे हैं, पब्लिश भी करेंगे, तो चांसेस इससे बढ़ जाता है कि high energy heroes कभी कभी ग्लोबल लॉन्च होगा। उम्मीद करते हैं कि यार हो जाए, क्योंकि अब तक जितने भी सारे गेम प्ले निकल के आए हैं high energy heroes का, वो देखने में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है। और टेंसेंट का इसमें आशीर्वाद है, मतलब काफी अच्छा ही निकल के आएगा ऑप्टिमाइजेशन के मामले में भी। तो देखते हैं आगे चल के कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट आते ही आप तक उसका इन्फॉर्मेशन पहुंचा देंगे। लेकिन आप लोग मुझे अभी फिलहाल कमेंट करके जरूर बता के जाना आपके हिसाब से क्या लगता है कि high energy heroes का कभी ग्लोबल लॉन्च होगा या फिर नहीं। लेकिन अगर आप फैन हो लीग ऑफ लेजेंड के, ऑब्वियसली कौन नहीं होगा, उनका तो मेन गेम इंडिया में रिलीज होने से रहा, क्योंकि हम अभी तक भी इंतजार कर रहे हैं और ये गेम जो है प्री रजिस्ट्रेशन पे पड़ा हुआ है। अब रिलीज होगा या फिर नहीं वो तो अलग बात है, लेकिन उनके तरफ से एक नया गेम बहुत ही जल्दी आने वाला है या फिर बोल सकते हो आ चुका है। थोड़ा मैं भी कंफ्यूज हूँ, मुझे आप लोग कमेंट करके इसके बारे में कंफ्यूजन दूर करना, क्योंकि सीलो जागा की तरफ से ये ट्वीट आ चुका है कि League of Legend is getting a new card game. तो एक नया कार्ड गेम आने वाला है लीग ऑफ लेजेंड्स आईपी के ऊपर, जिस गेम में आप अपना खुद का टीम बना सकोगे, स्ट्रेटेजी बनाना पड़ेगा मैचेस को जीतने के लिए, और डोमिनेट करना चाहते हो तो बैटलफील्ड में तो अच्छी तरह से सोच के दिमाग लगा के अलग अलग कार्ड्स को सही टाइम पे यूज करना है। तो जिस गेम का बात हो रहा है उसका नाम है लेजेंड ऑफ रुनटेरा बैटल ग्राउंड, जिसे 2025 को रिलीज किया जा सकता है। कौन से डेट में कौन से मंथ में इसका अपडेट तो नहीं आया है, लेकिन इस ट्वीट के नीचे प्लेयर आइजिन की तरफ से भी ट्वीट आ चुका है, wait is this a physical card game और डिजिटल गेम? और यही मेरा क्वेश्चन है इनसे, क्योंकि अभी अगर आप प्ले स्टोर पे जाके सर्च करोगे लेजेंड्स ऑफ रुनटेरा तो आपको गेम मिल जाएगा डाउनलोड करने को। और ये जो गेम है लगभग 2020 के आसपास रिलीज हुआ था, तो अभी से ही इस गेम को आप एंड्रॉइड डिवाइस में डाउनलोड कर सकोगे। तो मुझे लगता है यार ये फिजिकल कार्ड गेम है जिसे 2025 को रिलीज कर सकते हैं। अगर मैं गलत हूँ तो मुझे करेक्ट करो कॉमेंट बॉक्स में।
I love you, but it's so confusing.
लेकिन धीरे धीरे काफ़ी सारे करेक्शन हो रहे हैं ई फुटबॉल गेम में। रिसेंटली देखा जाए तो गेम में काफ़ी अच्छे खासे अपडेट्स रोल आउट कर रहे हैं अच्छे खासे कंटेंट के साथ। तो उनकी तरफ से और एक ट्वीट सामने आ चुका है, जैसे कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हो, the new hashtag eFootball update will also bring two new game play features, a fan favourite control finesse dribble with improved usability.
You will now have even more option to enjoy the tactical battle between offense and defense। और ये जो फीचर्स आपको मिलेगा 4.0.0 अपडेट वर्जन में, जो आने वाला है 12 सितंबर को, जिसके साथ आपको एक नया फ्रेश कलरफुल UI मिल जाएगा गेम में। वेदर ऑप्शन को भी ऐड कर चुके हैं, काफी सारे game play features, smart assist control और एग्जीबिशन मोड से ट्रायल मैच को भी खेल पाओगे। तो काफी इंटरेस्टिंग अपडेट है, 12 सितंबर तक इंतजार करो, उसके बाद इस गेम को अपडेट कर सकोगे। तो मुझे आप लोग कमेंट करके बताओ क्या इस गेम को अभी भी आप खेलते हो या फिर नहीं। लेकिन नेक्स्ट जो हमारा गेम का अपडेट आ रहा है उसे सुन के आप भी हमारे तरह सरप्राइज होने वाले हो, क्योंकि प्ले स्टोर पे अगर आप सर्च करोगे Frostpunk Beyond The Ice तो गेम आपको देखने को मिलेगा। जी हाँ, इस गेम के पीछे नेट इसका हाथ है, यानी डेवलप वही कर रहे हैं, लेकिन पब्लिश करेंगे कम टू अस, जिसकी वजह से आप इस गेम को इंडिया से भी डाउनलोड करके खेल पाओगे। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि अभी इस गेम का प्री रजिस्ट्रेशन जो है प्ले स्टोर पे शुरू हो चुका है और उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए हैं। काफी सारे दोस्तों को इस गेम के बारे में शायद कुछ भी पता नहीं होगा। पीसी में बहुत ही पॉपुलर गेम है जिसका सेकंड पार्ट भी इसी साल रिलीज होने को है और उसका ही मोबाइल वर्जन जो है हम अभी खेल पाएंगे। हालांकि ये जो गेम है ऑलरेडी काफी सारे कंट्री में रिलीज हो चुका है, जिसमें 2021 से शायद काम चल रहा है, मुझे उतना अभी तो याद नहीं। इसके ऊपर एक गेम प्ले वीडियो भी बनाए थे और सोच रहा हूँ कल भी फिर से इस गेम को दोबारा खेलूँ और उसी में ही आपको बताएंगे कि अभी अगर आपको इस गेम को खेलना है तो कैसे खेलोगे। बेसिकली इस गेम में आपको सर्वाइव करना है, जैसे ज़ॉम्बी सर्वाइवल गेम को खेले हो उससे थोड़ा डिफरेंट है, जिसका ऑन स्क्रीन आप ट्रेलर भी देख पा रहे हो, इससे भी थोड़ा बहुत आपको गेम के बारे में आइडिया तो लग चुका होगा। ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे, अगर इस गेम को हम कल खेलते हैं तभी इस गेम को और एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे। तो क्या आप चाहते हो या फिर नहीं, कॉमेंट करके ना जरूर बता देना।
I'm not ready for being loved.
और इस वीडियो का आखिरी अपडेट आ रहा है Honor of King world game को लेके। इस गेम का तो यार मैं बेसब्री से इंतजार कर रहा हूँ और मुझे लगता है आप सब भी कर रहे होंगे। पर्सनली मुझे ओपन वर्ल्ड गेम खेलना बहुत ही ज्यादा पसंद है और हॉनर ऑफ किंग के आईपी के ऊपर एक ओपन वर्ल्ड गेम खेलने को मिल जाए तो यार सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो उसी उम्मीद को फुलफिल करने के लिए Honor of King world game तो आने वाला है, जिसका एप्पल इवेंट में अनाउंसमेंट हो चुका है। तो इस गेम को हम सब खेल पाएंगे 2025 में। इस गेम को फर्स्ट अनाउंस किया गया था 2021 के नवंबर मंथ में, तो काफी साल हो चुका है इस गेम को डेवलपमेंट के अंदर रहे हुए और टीम स्टूडियो इस गेम को बना रहे हैं। तो इससे आपको लगेगा कि यार शायद ये गेम इंडिया में रिलीज नहीं होगा। अभी बोलना तो बहुत ही जल्दी होगा। रिसेंटली कुछ अपडेट्स भी आए थे कि इस गेम को इंडिया में रिलीज करने के लिए आईपी रजिस्ट्रेशन भी हो चुका है। तो देखते हैं आगे जाके इंडिया में रिलीज होता है या फिर नहीं।
अगर रिलीज होगा मुझे नहीं लगता यार टीमी स्टूडियो इस गेम को पब्लिश करने वाले हैं। आपको इसके बारे में क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताना। तो देखते हैं आगे जाके और क्या कुछ अपडेट आता है Honor of King world game को लेके, और सबसे इंपॉर्टेंट बात 2025 के कौन से मंथ में कौन से डेट में इस गेम को हम खेल सकेंगे। तो इसी के साथ आज की इस इंटरेस्टिंग अपडेट वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हुए उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को भी लगे हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो इसी तरह से डेली अपडेट वीडियोस देखने के लिए। तो चलो यार मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में फाइन एपिसोड के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।